नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel Stocks News by RB में। तो टाटा पावर के रिगार्डिंग एक बड़ी इल्ज़ाम लगा इनके ऊपर कि एक्चुअली में ये गवर्नमेंट के साथ सांठ गांठ करके अपने सारे प्रोजेक्ट्स ले रही है, ऐसी बड़ी बातें निकल के आ रही हैं। तो क्या इनसे डरना चाहिए? ये ध्यान रखिएगा। बहुत बड़ा डर तो नहीं है, बट एक्चुअली में अगर ऐसे इल्ज़ाम और बढ़ते गए आने वाले टाइम में तो इसके लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकते हैं। तो इस न्यूज़ को पूरा डिस्कस करेंगे। साथ में आपने कल की वीडियो देखी होगी कि क्यों मैं बता रहा हूँ कि विंड एनर्जी में बहुत इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, ऐसी बड़ी खबरें आ रही हैं, वो भी डिस्कस करेंगे। तो एब्सोल्यूट पावर इन ओडिशा, तो ओडिशा गवर्नमेंट के खिलाफ एक्चुअली में कांग्रेस बयान दे रही है कि टाटा पावर को ये सारा एंजॉय कर रही है, पावर कर रही है, ये ओडिशा में ये करवा रहे हैं, वो करवा रहे हैं। देखिए, प्योर पॉलिटिक्स है। जब भी आपको कांग्रेस को लग रहा है, पहले तो उन्होंने अंबानी अडानी पे करके देख लिया हमले, अब चलते हैं जी टाटा पे भी कर लेते हैं। बट टाटा पे हमला इनके सबसे बड़ी गलती होगी उड़ीसा के लिए, मतलब कांग्रेस के लिए एक्चुअली में इतनी बुरी तरह से हारेगी, क्योंकि टाटा का नाम ही तो भरोसे का नाम है और उन पे भी इल्ज़ाम लगाना इनको बिल्कुल शोभा नहीं देता है। टाटा पावर हर एक एरिया में कर रही है, उनकी खुद की कंपनी टाटा स्टील अगर उन्हें इतना बड़ा कॉन्ट्रैक्ट दे रही है, केरला गवर्नमेंट दे रही है, वहाँ तो नहीं है ना कोई और गवर्नमेंट, वहाँ पे तो आपकी साथ की गवर्नमेंट है, तो वहाँ पे आप कुछ क्यों नहीं बोलते? तो ध्यान रखिए, बिजनेस अच्छा है, लोग तो जलेंगे और जलते रहेंगे। आने वाला टाइम इसी कंपनी का है, इसलिए लोगों को ऐसी जलन होना कोई बड़ी बात नहीं है। इनको पैसा कमाने का मौका चाहिए होता है गवर्नमेंट को कि हाँ हम पार्टी इनसे पैसा कमा लें, किसी तरह कुछ कर लें। तो ध्यान रखिए, स्टॉक दो हज़ार भी हो सकता है, एक सौ नब्बे भी हो सकता है, तो ध्यान रखिए, अगर बिजनेस पसंद हो तब इन्वेस्ट कीजिएगा, किसी के कहने पे।